क्या करे क्या ना करे ये कैसी मुश्किल है। कोई तो बता दे इसका हल ओ मेरे भाई। कि एक तरफ तो
दोस्तों, जब से आइस नेटवर्क का टाई अप इथेरियम, OKX और बिनांस के साथ शुरू हुआ, तब से आइस माइनिंग करने वाले स्नोमैन ने प्लानिंग करना और सपने देखना शुरू कर दिया। इंटरनेट पर आइस के वीडियोस या सोशल मीडिया में इसके बारे में छानबीन करनी शुरू कर दी और मन में आइस को वॉलेट में ट्रांसफ़र करके कैसे उससे पैसे बनाए जाएं उसी के विचार उठते रहते हैं और धीरे धीरे आइस के प्रभाव में आ गए हैं। और अब तो ये द्विधा शुरू हुई है कि आइस नेटवर्क में क्या करें, आइस टोकन को वॉलेट में ले जाए या एक्सचेंज पर, कौन से वॉलेट में या एक्सचेंज पर ले जाना उचित रहेगा, और हाँ, आइस टोकन की कीमत क्या होगी, है ना? पता है, सब पता है, ठाकुर आइस कॉइन बेचने के चक्कर में है। ये सब सवालों के जवाब मिलेंगे। शांति से वीडियो देखते रहें और बीच में जो एड्स आती है उसको भी पूरा देखें। काम की हो तो क्लिक करके उसके बारे में ज़्यादा जानकारी लेते रहें। metamitra चैनल में सुस्वागतम। मित्रों, आइस नेटवर्क की शुरू से बात करें तो आइस नेटवर्क मोबाइल फ़ोन से फ्री में माइनिंग करके बनाया जा सकता है। जिसके पास बिटकॉइन जैसी क्रिप्टो करेंसी माइनिंग करने के लिए पैसे या संसाधन नहीं है, उन लोगों के लिए एक मजबूत समुदाय बनाना आइस का लक्ष्य है। उसके लिए डिजिटल परिसंपत्तियों में लोगों का विश्वास वापस लाना महत्वपूर्ण है। आइस नेटवर्क में शामिल होने के लिए आपको पहले से मौजूद किसी सदस्य का निमंत्रण चाहिए। उसके बाद आप अपने मोबाइल ऐप से आइस टोकन माइन कर सकते हैं या कमा सकते हैं। आइस नेटवर्क अभी नया है, लेकिन इसने तेज़ी से वृद्धि की है। जुलाई 2023 में लॉन्च होने के बाद से अब तक 35 लाख से अधिक लोग आइस नेटवर्क का हिस्सा बन चुके हैं और अभी इसकी ऐप में देखें तो लगभग 19 लाख से ज़्यादा यूज़र एक्टिव हैं। पिछले कुछ दिनों से लोगों के कॉइन माइनस हो रहे हैं। आइस टीम का कहना है कि ये इसलिए होता है क्योंकि आपके रेफरल से जुड़े हुए लोग एक्टिव नहीं है। ये बात एक तरह से आइस प्रोजेक्ट पर लोगों के विश्वास को कम कर देता है, क्योंकि पहले ऐसा नहीं था। पहले इसमें ये कॉइन कम होना यानी स्लैशिंग होना इसलिए रखा गया था कि आप हर दिन माइनिंग करते रहें और एक भी दिन ना चुकें। परंतु टीम की वजह से जो कॉइन बनाए थे वो अब टीम एक्टिव नहीं है तो कॉइन कम हो रहे हैं, ऐसा बाद में लाया गया। उससे पहले भी एक बार ऐसा हुआ है कि अल्गोरिदम में कुछ गड़बड़ी होने के कारण लोगों के कई आइस टोकन्स काट लिए थे। बहुत लोगों के आइस टोकन भारी मात्रा में अचानक से कम हो गए थे। तो इस प्रकार विश्वास टूटने के कारण लोगों ने आइस नेटवर्क से नाता तोड़ दिया था। अब कुछ लोग वापस आना चाहते हैं, परंतु मोबाइल नंबर से लॉगिन होने में दिक्कतें आ रही है। आइस कॉइन प्रोजेक्ट की KYC में कुछ खास दम नहीं लगा। भाई KYC तो ऐसी होनी चाहिए कि आइस कॉइन माइनिंग करने वाला बंदा कौन है, कितने साल का है, कहाँ रहता है, यानी name, address, birth date, country, phone number और उसका फोटो उसके देश के गवर्नमेंट ने इश्यू किए हुए आईडी कार्ड के साथ मैच होना चाहिए। परंतु आइस में KYC के नाम पर सिर्फ एक वीडियो लिया, ट्विटर अकाउंट पर उसकी ट्वीट करके KYC पास करना रखा गया। तो इससे किसी देश की गवर्नमेंट को अगर आइस प्रोजेक्ट को अप्रूवल देना हो तो भी कैसे देगी, है ना? सोचिए जरा।
शुरुआत में ऐसा लगता था कि आइस का माइनिंग प्रोसेस सरल है और इसके लिए किसी तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता नहीं होती, परंतु बनाए हुए आइस टोकन को पैसे में कन्वर्ट करने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं वो बाद में पता चलता है रे। ये कोई सामान्य आम इंसान के बस की बात नहीं लगती, क्योंकि आइस नेटवर्क अपने आइस कॉइन को कहाँ ले जाना है उस पर बार बार अपनी चॉइस बदलता रहा है। एक तो उसकी टीम में कौन कौन लोग हैं वो बाहर नहीं आए, यानी सभी टीम मेंबर्स का पता नहीं है। ऊपर से लगता है कि पीछे से जो भी एक्सचेंजेस को आइस नेटवर्क की कम्युनिटी को अपने एक्सचेंज पर लाना है और उससे फ़ायदा लेना है, वो एक्सचेंजेस आइस नेटवर्क को फंडिंग दे रहे हों, ऐसी भी संभावना हो सकती है। या फिर ये एक्सचेंजेस के मालिक भी आइस नेटवर्क की टीम में शामिल हो सकते हैं। जो भी हो, इसमें आइस माइनिंग करने वालों को अब ये उतना सरल नहीं लगता जितना pi network लगता है।
ये सब तो ठीक है, परंतु metamitra ये बताओ आइस नेटवर्क में अब करना क्या है? देखिए कूद पड़े हैं तो अब इस चक्रव्यूह में से निकलना कैसे है?
तो भाई धैर्य रखें, धीरज का गुण सब कुछ ठीक कर सकता है। देखिए अभी एक्सचेंजों और भारत सरकार के बीच बड़ी तोपों से युद्ध चल रहा है, उसमें आप अपनी छोटी तलवार लेकर कूद पड़ेंगे तो कुछ होने वाला नहीं है। इसलिए आइस नेटवर्क में क्या करें उसका सटीक जवाब है भाई वेट एंड वॉच करें, रुके और देखते रहें, यानी कि अभी कुछ ना करें और पहले ये देखें कि आइस वाला क्या करना चाहता है। देखिए अक्टूबर 2024 में उसका ओपन मेननेट लॉन्च होने वाला था, परंतु अभी से उसके बैकग्राउंड में ऐसा क्या हुआ होगा जिससे वो इतनी जल्दबाजी कर रहा है। जैसा कि आप जानते हैं, भारत सरकार ने कुछ बड़े एक्सचेंजों को शोकॉज नोटिस दिया था। वो सब पहले भारत सरकार के एफआईयू के नीति नियमों का पालन करें और नोटिस का जवाब दें, तब तक इंतजार करें। कुछ एक्सचेंजों ने पॉजिटिव अभिगम अपनाया है और उसका प्रोसेस भी चल रहा है। वो सब ठीक हो जाएगा तो जो वेबसाइट या ऐप्स ब्लॉक हैं वो भी ओपन हो जाएगी। उसके बाद अपना निर्णय लेना उचित रहेगा। एक्सचेंज पर जाने से पहले ये सोचना जरूरी है कि वो आइस टोकन खरीदेगा कौन, जबकि अभी उसकी कोई उपयोगिता ही नहीं है। दूसरी बात कि अभी भी आपके आइस टोकन पैसे से कोई क्यों खरीदेगा, जबकि आइस ऐप इंस्टॉल करके माइनिंग शुरू करके आइस टोकन बना सकते हैं। अरे ज़्यादा दिमाग चलाने वाले एक साथ 100 या 200-500 मोबाइल में अलग-अलग ईमेल से लॉगिन करके अपनी नकली रेफरल टीम बना सकते हैं। उन सभी अकाउंट में KYC की ज़रूरत नहीं, सिर्फ उनको एक्टिव रखें। एक्टिव टीम की वजह से बंद रहे अपने ढेरों आइस टोकन्स को अपनी KYC पास करके बाद में किसी वॉलेट में ट्रांसफ़र कर सकेंगे। आइस नेटवर्क में ये एक लूप होल लगता है। पाई की तरह इसमें ऐसा नहीं है कि आपके टीम की KYC पास होगी तभी आपको आइस कॉइन मिलेंगे। वो 100 या 200 मोबाइल में से रेगुलर माइनिंग करके अपनी रेफरल टीम एक्टिव रखें और अपना एक KYC पास करके अपने आइस टोकन्स को ट्रांसफ़र कर लें। कैसा लगा आइडिया? चलिए अब इस आइस टोकन की टोटल सप्लाई की बात करते हैं। आइस नेटवर्क में अभी तक वो तय नहीं है कि टोटल कितने आइस टोकन बनाने हैं। जैसे कि ऐप में दिखता है, अब तक टोटल 28 बिलियन आइस टोकन बन चुके हैं। उसमें से 20 बिलियन आइस टोकन स्टेक किए गए हैं, यानी फिक्स डिपॉजिट है। तो बाकी बचे 8 बिलियन। उसमें से हर महीने 10% आइस टोकन डिस्ट्रीब्यूट होंगे तो पहले महीने में 800 मिलियन आइस टोकन सबको वॉलेट में मिलेंगे। अब उसमें से सभी लोग एक्सचेंज पर बेचने नहीं जाएंगे। इस प्रकार का हिसाब लगाते हैं तो तकरीबन 350 मिलियन से 400 मिलियन आइस टोकन्स एक्सचेंज पर बेचने के लिए रखे जाएंगे। उसकी कीमत कितनी होगी ये तो दो दिन बाद यानी 19 जनवरी 2024 को ही पता चलेगा। आपने ये वीडियो उससे पहले देखा हो या बाद में, आइस टोकन की कीमत अलग अलग देखने को मिलेगी। क्रिप्टो विशेषज्ञों ने अभी तक आइस टोकन पर अपना कोई मंतव्य नहीं दिया है या फिर आपको भी कहीं देखने को नहीं मिला होगा। कीमत अगर इस वक्त एक डॉलर भी देखने को मिलती है तो वो प्रोजेक्ट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। आइस टोकन से जुड़े आप सभी स्नोमैन्स में माइनिंग करने का उत्साह बढ़ेगा, परंतु एक डॉलर से भी नीचे या बहुत ही कम कीमत देखने को मिलती है तो वो आइस टोकन को दूसरे मीम्स टोकन्स की तुलना में बिठा देगा। और आइस नेटवर्क प्रोजेक्ट को अपनी इकोसिस्टम बनाने में ध्यान देना होगा, जहां सबसे पहले स्नोमैन्स जो हैं उस आइस टोकन्स का उपयोग कर सकें, यानी आइस नेटवर्क की कम्युनिटी में सबसे पहले आपस में उसका उपयोग शुरू हो। तो इसलिए आइस नेटवर्क में जिनकी KYC नहीं हुई या किसी वॉलेट में या एक्सचेंज पर अपने आइस टोकन नहीं ले गए तो चिंता की कोई बात नहीं है। आपके आइस टोकन जो आइस ऐप में है वो तो कहीं जाने वाले ही नहीं है, वो टोकन आइस ऐप में ही सबसे ज़्यादा सुरक्षित है। देखिए, आइस नेटवर्क की ऐप में से बाहर आइस टोकन्स निकाले तो कुछ गलत होने की संभावना भी है, जैसे कि आइस टोकन्स जिस किसी वॉलेट में ट्रांसफ़र किए हैं उसके पासफ्रेज ही भूल गए तो क्या, या वो वॉलेट किसी ने हैक कर लिया, या आपने पासफ्रेज किसी लिंक में दे दिए तो क्या, या फिर हो सकता है किसी स्कैमर को कॉइन बेचने की लालच में आइस टोकन तो भेज दिए परंतु पेमेंट नहीं मिला। तो भाई ये सब झमेले में क्यों पड़े, अब इसे क्यों कहें कि आ बैल मुझे मार। इसलिए अभी आइस नेटवर्क में जो होता है शांति से देखते रहना ही सर्वश्रेष्ठ और उत्तम निर्णय साबित हो सकता है। एक तरह से देखा जाए तो यह मार्केटिंग स्ट्रेटेजी आपको एक्सचेंजेस पर ले जाने की एक योजना भी हो सकती है। जिस प्रकार किसी शॉपिंग मॉल में जाते हैं तो वो चीज़ें भी उठा लेते हैं जो ज़रूरी नहीं और काम की नहीं। उसी प्रकार एक बार एक्सचेंजेस पर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो बार बार वो एक्सचेंज को ओपन करके क्रिप्टो के भाव देखेंगे, दूसरे क्रिप्टो को खरीदने का मन होगा और उससे उस एक्सचेंज के मालिक को तो फ़ायदा होगा ही, अभी तो आप क्रिप्टो के नए चक्रव्यूह में फंस जाएंगे। बिना क्रिप्टो को जाने खरीदने का, ट्रेडिंग करने का या फ्यूचर ट्रेडिंग करने का मन होगा। उससे अच्छा है कि अभी उन सब से दूर रहें, शांति से अपना दैनिक कार्य करते रहें और साथ में फ्री में माइनिंग भी करते रहें। हे metamitra के दर्शकों, आइस नेटवर्क प्रोजेक्ट में भी धीरे धीरे विकास हो रहा है। जैसे कि उसके ट्विटर हैंडल पर देखा गया कि सर्टिक सिक्योरिटी लीडर बोर्ड से उसका ऑडिट सक्सेसफुल पास हुआ है। इकोसिस्टम को बनाने हेतु आइस नेटवर्क ने स्टार्टअप प्रोग्राम भी लॉन्च किया है। तो पहले आइस नेटवर्क प्रोजेक्ट को कुछ काम की चीज़ें बनाने के लिए थोड़ा समय दो। काम का होगा तो आइस कॉइन का भाव भी ज़्यादा होगा। और दूसरी तरफ बड़े बड़े एक्सचेंजों का अभिगम भारत के नीति नियमों के अनुसार रहा तो परिस्थितियां अनुकूल हो सकती है। तो तब शांति से इस बात का निर्णय ले सकेंगे कि कौन से एक्सचेंज जिस पर आइस टोकन को ले जाना चाहिए। वहां बेच करके सभी टैक्स निकाल कर कितना फ़ायदा हो सकता है उसका पिक्चर क्लियर हो जाएगा।
पहले फॉरेन के लोगों के वीडियो देखें कि किस प्रकार इसमें काम होता है, और ये छानबीन भारत के होनहार यूट्यूबर्स तो ज़रूर करेंगे और इसके बारे में वीडियो भी अवश्य बनाएंगे, है ना। सभी यूट्यूबर्स भाई बहन अपना काम जारी रखें। सबकी चैनल को 140 करोड़ भारतीय नागरिकों में से 10-10 मिलियन सब्सक्राइबर्स मिल जाएं, ऐसी शुभकामनाओं के साथ जय हिंद, जय भारत।